तो यह है अपना प्लेग्राउंड लड़ने का ओके सामने से बंद आया है पीक लेके मारने के बहुत अच्छी कोशिच बद यहां पर फिक निमन ले गए है अच्छा ठेक ठेक नाच लीजिए ठेक नाच लीजिए खुछ होगी लेकिन सामने एक वर बंदा है जो कैम करके बै और यह देखिए निकाल दिया बढ़िया कोई नहीं कैसे बजी तो एक बंदा गाड़ी लेकर आया और यहां पर देखा और यह मार दिया है बहुत बढ़िया शांदार तरीके से और यह 47 ने मॉली डाली है क्रिमिनल सब चल चुके हैं लेकिन कोई नहीं वो हील कर लेंगे क कि एक और बंदा आया बग्गी लेकर कि 47 यहां पर पीक लेकर बैठे हुए हैं देखते हैं क्या होता है कि 47 ने दिया रेमेज अब इससे लेक है कि मुझे लगा पीक नहीं देखा पर देती है कि यादव जी का यहां पर पीक लेंगे कि 47 को डेमिज गया है कि कोई नहीं हील कर लेंगे खाफी हील है उनके तो ना चुका है और सब को भागने की जौरत पड़ चुकी है इसलिए ज्यादव जी भग चुके हैं यह 47 पहले ही भग लिए के और यह अना राइए और यह काफी शानदार तरीके से जंप एंड शूट दिया है भाई गताई 47 की ब्लेट पहले है इस गाड़ी लेके जारा है बंदा ना डार्क बेन एक और बंदे ही ले लिए हैंपर तीनो तरफ से जोन बन चुकी है चुकाय तीनो बंदे एच पर एक दो बंदे एच पर खड़े और बंदा भीच में हैं डार्क बेन एक बहुत ही शांदर जगांपर बैटा है जहां पर वह पीक ना दे तब भी वह रह सकता है और यह दोनों ने एक दूसरे को सेम डमेड दिया है ओल्मोस्ट नहीं अब लेकिन क्रिमिनल सरक आने पड़ेगा लेकिन डार्ट में आने नहीं दे रहे हैं यहां पर लेकिन डार्ट में आने देंगे बेटे ऑके अब जिगल जिगल चल रहा है यादव जी साइट से benefit ठाने के उजश्च कर रहे हैं पीक लेकर देखते हैं क्या वो कुछ कर पाते हैं ओके कैनी मैन भहिया दोनों तरफ से गिर चुके हैं ओके काफी बढ़िया बट यादव जी जो है वो कवर में है कैनी मैन भहिया को एक को तो मानना ही पड़ेगा कवर में आने के लिए सबसे बुरे फसे पड़े हैं के टार्क में चीच ले रहे हैं और यह 10-10% दोनों डैमिद एक दूसरे को दोनाने वाला है कैनी मैन भहिया को आना पड़ेगा स्मोग रिनेड्स होते तो वह आ जाते और भाई यादव जी ने इसका पूरा फाइदा उठा लिया है और फीक लेकर मार दिया बड़ी असान से फंविवन की सिच्वेशन बन चुकी है देखना वाकी है कि यह क्या करते हैं ओके यादव जी ले रहे हैं पीक तार्क में बेस हो रहे हैं क्या नहीं समान उठा रहे है यादव जी को भी तीन फिनिश के साथ डार्क में जीत गए हैं यह मैच कॉंग्रैचुलेशन टू यू ब्रदर